अब खबर हापोर से जहां फूर्ड स्पेक्टर और खाद विभाग की टीम ने दवाई बनाने वाली फैक्टरी पर बड़ी चापे मारी की टीम ने भारी पुलिस फोर्स के साथ मिलकर मोधी नगर रोड पर चल रही एक फैक्टरी पर चापे मारी की और तकरीबर नाखर उपई की दवाईयों को बरामत किया तो वहीं अधिकारी ने दवाईयों के सैंपल जांच के लिए भेज़ दिये हैं बताते चलें कि जानकारी के मताबिक पिल्खुआ कोतवालिक शेतर के मोधी नगर रोड पर चल रही वैद और शुधाले नामक फैक्टरी में दवाईयों बनाने की शिकायत डियम हापर से की गई थी शिकायत मिलने पर डियम ने ड्रक्स इंस्पेक्टर और खाद विभाग की टीम के निर्देश देती हुए जांच करने के लिए कहा वहीं डियम की निर्देश के बाद ड्रग इस्पेक्टर और काद विभाग के अधिकारियों ने भारी पुलिस फोर्स के साथ मिलकर फैक्टरी में चापे मारी की जिसमें टीम को भारी मात्रा में दवाईयां बरामद हुई ही मेंौ इक सीकायत जिलहाकरी के पास आई थे हैं उसको है शन्ञान में लेकर कि हमें हमने अपने हैं सरी बिरेंदर कुमारदी मेरठ मंडल ट्रके आसेस्टेंट कमिस्टर ठरग हैं उन्होंने एक टीम बना करके जिसमें से मेरट के टर्जन इस्पेक्टर भूल और सब्सक्राइब को सभी को पुलिस बल के साथ यहां चापया मैं यहां यहां आने के बाद देखा गया कि बोर्ड तो इस्टिल का लगा हुआ है भीचे के दर्वादे से सारा काम चल रहा है और यहां बड़ी ही है अन हाइजेनिक कंडिशन में यह सारे प्रोड़क्त बना रहे हैं कुछ कैप्सूल ऐसी है जो पाइक की जा चुकी है कुछ कैप्सूल है जो खिल की जा चुकी है इंटरमेडिट है प्रोड़क्त भी बन रहा है कुछ कैप्सूल ऐसे हैं जो इंटी ह काली।